ओम शैन्ती, गुड मॉर्निंग, आज 27 जन्वरी 2021 के साकार मूरली है, प्राण प्यारे बाबा हम बच्चों से कहते हैं, मीठे बच्चे कभी भी अपने हाथ में लौ नहीं उठाओ, यदी किसी की भूल हो तो बाप को रिपोर्ट करो, बाप साउधानी देंगे अज का प्रश्ण है, बाप ने कौन सा कॉंट्रेक्ट अर्था ठेका उठाया है, बबा उत्तर देते हैं, बच्चों के अउगुण निकालने का कॉंट्रेक्ट एक बाप नहीं उठाया है, बच्चों की खामियां बाप सुनते हैं, तो वो निकालने के लिए प्यार से समझान देते है अगर तुम बच्चों को किसी की खामी दिखाई देती है तो भी तुम अपने हाथ में लौ नहीं उठाओ लौ हाथ में लेना यह भी भूल है ओम शन्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चे आते है बाप से रिफ्रेश होने क्योंकि बच्चे जानते है बेहद के बाप से बेहद विश्व की बादशा ही लेनी है यह कभी भूलना नहीं चाहिए परन्तु भूल जाते है माया भूला देती है अगर न भूलावे तो बहुत खुशी रहे बाप समझाते है बच्चो इस बैज को घड़ी घड़ी देखते रहो चित्रों को भी देखते रहो गुमते फिरते बैज को देखते रहो तो पता पड़े बाप द्वारा बाप की याद से हम यह बन रहे है किया है न सुनाने का ज्यान देने का कार्य भी बाबा नहीं किया है तो बाप द्वारा ही बाप की याद करने से हम ये बन रहे हैं दैवी गुण भी धारन करने हैं यही समय है नॉलेज मिलने का बाप कहते है मीठे मीठे बच्चो रात दिन मीठे मीठे कहते रहते हैं बाबा बच्चे कभी कड़वे भी हो जाते तो बाबा तो मीठा ही बोलते हैं बच्चों को है ना। बच्चे नहीं कह सकते मीठे मीठे बाबा, कहना तो दोनों को चाहिए, दोनों ही मीठे है ना, बेहद के बाप तादा। परन्तु कई देह अभिमानी सिर्फ बाबा को मीठा मीठा कहते है, कई बच्चे तो गुस्से में आकर फिर कभी बाप दादा को भी कुछ कह देते, कभी बाप को कहा तो दादा को भी कहा, बात एक ही होती है, कभी ब्रामनी पर, कभी आपस में नाराज हो पड़ते है, तो बेहद का बाप बैट बच्चो को शिक्षा देते है, गाओ गाओ में बच्चे तो बहुत है, सब को लिखते रहते है, तुम्हारी रिपोर्ट आती है, तुम गुस्सा करते हो, बेहद का बाप इसको देह अभिमान कहेंगे, बाप सब को कहते है, बच्चो देही अभिमानी भव, सब बच्चे नीचे उपर होते रहते है, इसमें भी माया जिसको समर्थ पहलवान देखती है, उनसे ही लड़ाई करती है, महावीर हनुमान के लिए दिखाया है, कि उनको भी लाने की कोशिश की, इस समय ही सब की परिक्षा लेती है, माया से हार, जीत, सब की होती रहती है, लड़ाई में समृती, विसमृती सब होता है, जो जितना समृती में रहते है, निरंतर बाप को याद करने की कोशिश करते है वह अच्छा पद पा सकते है बाप आय है बच्छों को पढ़ाने सो तो पढ़ाते रहते है श्रीमत पर चलते रहना है श्रीमत पर चलने से ही श्रेष्ट बनेंगे इन में कोई से बिगड़ने की बात ही नहीं बिगड़ना माना क्रोध करना भूल आदी करते है तो बाबा के पास रिपोर्ट करनी है खुद किसको नहीं कहना चाहिए फिर जैसे की लौ हाथ में ले लिया गवर्मेंट लौ हाथ में उठाने नहीं देती कोई ने घूसा मारा तो उनको घूसा नहीं मारेंगे कुछ नहीं कहना चाहिए बाबा को बोलो सब को साउधानी देने वाला एक बाबा है बाबा युकती बहुत मीठी बताएंगे मीठे पन से शिक्षा देंगे देह अभिमानी बनने से अपना ही पद कम कर देते है घाटा क्यों डालना चाहिए जितना हो सके बाबा को बहुत प्यार से याद करते रहो बेहद के बाब को बहुत प्यार से याद करो जो बाब विश्व की बादशाही देते है सिर्फ दैवी गुन धारन करने है किसकी भी निंदा नहीं करनी है देवताएं किसकी निंदा करते है क्या कई बच्चे तो निंदा करने के विगर रहते नहीं तुम बाप को बोलो तो बाप बहुत प्यार से समझाएंगे नहीं तो टाइम वेस्ट होता है निंदा करने से तो बाप को याद करो तो बहुत बहुत फाइदा होगा कोई से भी वाद विवाद न करना बहुत अच्छा है तुम बच्चे दिल में समझते हो हम नई दुनिया की बादशाही स्थापन कर रहे है अंदर में कितना फखुर रहना चाहिए मुख्य है ही याद और दैवी गुन बच्चे चक्रों को याद करते ही है वह तो सहज याद पड़ेगा 84 का चक्र है न तुमको सुरुष्टी के आदी मद्य अंत ड्यूरेशन का पता है फिर औरों को भी बहुत प्यार से परिचे देना है बेहद का बाप हमको विश्व का मालिक बना रहे है राज्ययोग सिखला रहे है विनाश तो सामने खड़ा है है भी संगम यूग जबकी नई दुनिया स्थापन होती है और पुरानी दुनिया खलास होती है बाप बच्चों को सावधान करते रहते है सिमर सिमर सुखपाओ कलह कलेश मिटे सब तन के आधा कल्प के लिए मिट चाएंगे माया रावन फिर दुखधाम स्थापन करते है यह भी तुम बच्चे जानते हो नंबरवार, पुरुशार्थ, अनुसार बाप का बच्चों में कितना लव होता है शुरू से बाप का लव है बाप को मालूम है, मैं जानता हूँ बच्चे जो कामचिता पर काले हो गए है उन्होंको गोरा बनाने जाता हूँ बाप तो नॉलेज़्फुल है बच्चे धीरे धीरे नॉलेज लेते है माया फिर भुला देती है खुशी आने नहीं देती बच्चों को तो दिन प्रदी दिन खुशी का पारा चढ़ा रहना चाहिए सत्यूग में पारा चढ़ा हुआ था अब फिर चढ़ाना है याद की यात्रा से वह धीरे धीरे चढ़ेगा हार जीत होते होते फिर नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार कल्प पहले मिसल अपना पद पालेंगे बाकी टाइम तो वही लगता है जो कल्प कल्प लगता है पास भी वही होंगे जो कल्प कल्प होते होंगे बाब तादा साक्षी हो बच्चों की अवस्था को देखते है और समझानी देते रहते है बाहर सेंटर्स आदी पर रहते है तो इतना रिफ्रेश नहीं रहते है सेंटर्स से होकर फिर बाहर के वायू मंडल में चले जाते है इसलिए यहां बच्चे आते ही है रिफ्रेश होने के लिए बाप लिखते भी है परिवार सहीत सब को याद प्यार देना वह है हद का बाप यह है बेहद का बाप बाप और दादा दोनु का बहुत लव है क्योंकि कल्प कल्प लवली सर्विस करते है और बहुत प्यार से करते है अंदर तरस पढ़ता है नहीं पढ़ते है या चलन अच्छी नहीं चलते है श्रीमत पर नहीं चलते है और बाबा क्या कर सकते है, वहां और यहां रहने में बहुत फर्क है, परन्तु सब तो यहां नहीं रह सकते है, बच्चे वृध्धी को पाते रहते है, प्रबंध भी करते रहते है, यह भी बाबा ने समझाया है, यह आबू सबसे भारी तीर्थ है, बाबा कहते है, मैं यहां ही आकर सारी सुरिष्टी को पांच तत्वों सहित सब को पवित्र बनाता हूँ कितनी सेवा है? एक ही बाप है जो आकर सर्व की सद्गती करते है सो भी अनीक बार किया है यह जानते हुए भी फिर भूल जाते है तब बाप कहते है माया बड़ी जबरदस्त है आधा कल्प इनका राज्य चलता है माया हराती है फिर बाप खड़ा करते है बहुत लिखते है बाबा हम गिर गया अच्छा फिर नहीं गिरना फिर भी गिर पड़ते है गिरते हैं तो फिर चड़ना ही छोड़ देते है कि तनी चोट लग जाती है सबको लगती है सारा मदार है पढ़ाई पर पढ़ाई में योग है ही फलाना मुझे ये पढ़ा रहे है अब तुम समझते हो बाप हमको पढ़ा रहे है यहां तुम बहुत रिफ्रेश होते हो गायन भी है निन्दा हमारी जो करे मित्र हमारा सो भगवान वाज मेरी गलानी बहुत करते है मैं आकर मित्र बनता हूँ कितनी निन्दा करते है मैं तो समझता हूँ सब हमारे बच्चे है कितनी मेरी प्रीत है इनके साथ अबरदारी रखने चाहिए भिन भिन अवस्थाव वाले बच्चे सब पुरुशार्थ करते रहते हैं कोई भूल भी होती है तो पुरुशार्थ कर अभूल बनना हैं माया सब से भूले कराती रहती है बॉक्सिंग है न कोई समय ऐसी चोट लगती है जो गिरा देती है बाप स जाओधानी देते है बच्चे ऐसे हारने से की कमाई चट हो जाएगी पाच मंजल से गिर पड़ते है कहते है बाबा ऐसी भूल फिर कभी नहीं होगी अब ख्शमा करो बाबा ख्शमा क्या करेंगे बाप तो कहते है पुरुशार्थ करो बाबा जानते है माया बहुत प्रब टीचर का काम है भूल पर शिक्षा दे अभूल बनाना ऐसे नहीं कि किसी ने भूल की तो हमेशा उनकी वो होती रहेगी नहीं अच्छे गुन गाये जाते हैं भूल नहीं गाई जाती है अविनाशी वैद्य तो एक ही बाप है वह दवाई करेंगे तुम बच्चे क्यों अपन पानी ही करते रहेंगे सुधारना बाप का काम है तुम सुधारने वाले थोड़ी हो कोई में कोद क्रोध का भूत है खुद बैठ किसकी गलानी करते है तो गोया अपने हाथ में लौ उठाया इससे वह सुधरेंगे नहीं और ही अन्बन हो जाएगी लोन पानी हो जाएंगे सब बच्चों के लिए एक बाप बैठा है लो अपने हाथ में उठाये किसकी गलानी करना यह भारी भूल है कोई न कोई खराबी तो सब में होती है सब संपूर्णत तो नहीं बने है कोई में क्या अउगुन है कोई में क्या है वह सब निकालने का कॉंट्रेक्ट बाप ने उठाया है यह तुम्हारा काम ही नहीं बच्चों की खामियां बाप सुनते है तो वह निकालने लिए प्यार से समझानी दी जाती है अभी तक संपूर्ण कोई बना नहीं है सब श्रीमत पर सुधर रहे है संपूर्ण तो अंत में बनना है इस समय सब पुरुशार्थी है ब बच्चों को प्यार से शिक्षा देते रहते है शिक्षा देना बाप का काम है फिर उस पर चले न चले वह हुई उसकी तकदीर कितना पद कम हो पड़ता है श्रीमत पर न चलने कारण कुछ भी ऐसा करने से पद भरष्ट हो जाएगा दिल अंदर खाएगा हमने यह भूल की है हमको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी किसका भी अवगुण है तो वो बाप को सुनाना है दर दर सुनाना यह दे अभिमान है बाप को याद नहीं करते है अव अभिचारी बनना चाहिए न एक को सुनाएंगे तो वो जट सुधर जाएंगे सुधारने वाला एक ही बाप है बाकी तो सब हैं अनसुधरे परन्तु माया ऐसी है माथा फिरा देती है बाप एक तरफ मूँ करते है माया फिर घुमा कर अपने तरफ कर लेती है बाप आए ही है सुधार कर मनुष्य से देवता बनाने बाकी दरदर किसका नाम बदनाम करना ये बेकाय दे है तुम शुवबा को याद करो जज्मेंट भी उनके पास होती है न कर्मों का फल भी बाप देते है भल रामा में है परन्तु किसका नाम तो लिया जाता है न बाटे समझाते रहते हैं. तुम कितने भाग्यशाली हो? कितने महमान आते हैं? जिनके पास बहुत महमान आते हैं, वह खुश होते हैं. यह बच्छे भी है, तो महमान भी है. कीचर की बुधी में यही रहता है, मैं बच्चों को इन जैसा सर्वगुन संपन्न बनाऊँ यह कॉंट्रेक्ट बाप ने उठाया है ड्रामा के प्लैन अनुसार बच्चों को मुरली भी कभी मिस नहीं करनी चाहिए मुरली का ही तो गायन है न? एक भी मुरली मिस की तो जैसे स्कूल में एपसंट पढ़ गई यह है बेहद के बाप का स्कूल इसमें तो एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए आप आकर पढ़ाते है दुनिया में किसको मालूम थोड़ी है? स्वर्ग की स्थापना कैसे होती है? यह भी कोई नहीं जानते है तुम सब कुछ जानते हो यह पढ़ाई बहुत-बहुत अतहा कमाई की है जनम-जनमांतर के लिए इस पढ़ाई का फल मिल जाता है विनाश का सारा तैलुक तुम्हारी पढ़ाई से है तुम्हारी पढ़ाई पूरी होगी और यह लड़ाई शुरू होगी पढ़ते पढ़ते बाप को याद करते सब मार्क्स पूरी हो जाती है इम्तिहान हो जाता है तब लड़ाई लगती है बाबा केते पढ़ते पढ़ते बाप को याद करते जब मार्क्स पूरी हो जाती है इमतहान हो जाता है तब लड़ाई लगती है तुम्हारी पड़ाई पूरी हुई तो लड़ाई लगेगी यह नई दुनिया के लिए बिलकुल नया ग्यान है इसलिए मनुष्य बिचारे मूँचते है अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती मात पिता, बाप तादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता, बाप तादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते वा बाबा वा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया धारना के लिए मुख्यसार है पहली पॉइंट किसी के अउगुन देख उसकी निंदा नहीं करना है जगह जब गह पर उसके अउगुन नहीं सुनाने है अपना मीठापन नहीं छोड़ना है क्रोध में आकर किसी का सामना नहीं करना है दूसरी पॉइंट है सब को सुधारने वाला एक बाप है इसलिए एक बाप को ही सब सुनाना है अव्य भिचारी बनना है मुरली कभी भी मिस नहीं करनी है आज का मिठा वर्दान है देह अभिमान के मैपन की संपूर्ण आहुती डालने वाले धारना स्वरूप भव जब संकल्प और स्वप्न में भी देह अभिमान का मैपन न हो अनादी आत्मिक स्वरूप की स्मृती हो बाबा बाबा का अनहद शब्द निकलता रहे तब कहेंगे धारना स्वरूप सच्चे ब्राह्मन मैपन अर्थात पुराने स्वभाव संसकार रुपी स्रुष्टी को जब आप ब्राह्मन इस महायग्य में स्वाहा करेंगे तब इस पुरानी स्रुष्टी की आहुती पड़ेगी तो जैसे यग्य रचने के लिए निमित बने हो ऐसे अब अंतिम आहुती डाल समाप्ती के भी निमित बनो अजका स्लोगन है स्वयम से सेवा से और सर्व से संतुष्ट आ का सर्टिफिकेट लेना ही सिध्धी स्वरूप बनना है स्वयम से, सेवा से और सर्व से संतुष्टता का सर्टिफिकेट लेना ही सिध्धी स्वरूप बनना है अच्छा, आज meditation रली करेंगे अंतिम समय की सेवा के उपर स्ट्रेट होके बैठ जाएंगे हम सभी परमात्मा के हम महान योगी बच्चो प्रती महावाक्य है अंतह वाहक अर्थात अंतिम स्थिती, शक्ति शाले स्थिती आपका अंतिम वाहन बनेगा स्थित हो जाएं आज के स्वमान में मैं भक्तो की इश्ट अश्ट भुजाधारी, विश्व कल्यानी, महादानी, वरदानी, विश्व परिवर्तक सर्व इंद्रियजीत आत्मा हूँ अपने लाइट, माइट, स्वरूप का अनुभव करेंगे मैं आत्मा सर्व को सत्यमार्ग दिखाने के निमित लाइट हाउज हूँ सब को काल के पंजे से छुडाने के निमित माइट हाउज हूँ मुझसे निकलता प्रकाश आत्माओं को उनके असली घर की राहा दिखा रहा है मेरा श्रक्ति दाइनी स्वरूप भक्तों को उनकी कर्म बंधनों से मुक्त कर रहा है मेरा स्वरूप लाइट माइट का है अन्त समय के इस अती कल्यान कारी स्वरूप में मैं स्थित हो चुकी हूँ भक्त आत्माओं धर्मात्माओं पाप आत्माओं सभी एक सेकेंड के दृष्टी पाने के लिए अपनी जन्म जन्म की प्यास मिठाने के लिए बिखारी के रूप में सामने कतार में खड़ी है वे आपकी महिमा में ही सर्व सुखों की अनुभूती कर रही है वे आपकी महिमा का बखान करती नहीं ठक रही है हे सुखदाई, हे शांतिदाईनी, हे वर्दाईनी हमें भी सदा सुख का वर्दान देदो हमें भी शांती का दान देदो हमारे कश्टों को हर लो, हे देवी मा हे मा शितला, हमें भी क्षमादान देदो हे अश्ट भुजादारी मा दुर्गे हमें मुक्ती का वर्दान देदो मा भवानी दुख्यों की करून पुकार सुनकर मेरे नैनों से सर्व शक्तियों से भरपूर किर्णू का जैसे जर्णा बहने लगा और उसमें भीग कर सर्व आत्माएं त्रिप्त हो रही है वो अपनी इस विनाशी देह से सहजी न्यारी हो रही है वे मुक्ती को प्राप्त कर रही है वे नजर से निहाल हो रही है अब स्वयम को पुल्हां इस साकारी स्वरूप में महसूस करें और आज सहारा दिन आज का स्वमान उसमें भी स्थित रहेंगे और स्वमान को लिखने का भी अभ्यास करेंगे आज 27 जुन्वरी का स्वमान है मैं देही अभिमानी धारना स्वरूप आत्मा हूँ छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोत समझ कर बोलो निमित्त भाव, निर्मान भाव, निर्मल वानी, ओम शान्ती करेंगे